2024 में लोकसभा का चुनाव और इस लोकसभा के चुनाव से पहले जिस तरीके से pappu yadav का कद बढ़ रहा है, tejashwi yadav के लिए मुसीबत पनप रहा है। tejashwi yadav ये देख रहे हैं कि लगातार आए दिन pappu yadav का कद जिस तरीके से बढ़ रहा है, जिस तरीके से उनके सभाओं में भीड़ इकट्ठा हो रही है, अब tejashwi yadav और lalu yadav को ये डर सताने लगा है कि pappu yadav हमारे लिए मुसीबत बनेगा, क्योंकि इन दिनों देखा गया कि लगातार pappu yadav कार्यकर्ता सम्मेलन कर रहे हैं और कार्यकर्ता सम्मेलन में हजारों की संख्या में लोग जुट रहे हैं, pappu yadav की बात को सुन रहे हैं और उनकी बात को सुनकर उनकी बातों से वो सहमत भी हैं, वो तालियां भी बजा रहे हैं, वो ये भी जता रहे हैं कि हम आपके साथ हैं, चाहे कुछ भी हो जाए हम आपके साथ ही हैं। और अब pappu yadav का ये इशारा कि इंडिया गठबंधन को काफी नुकसान होगा, तो इंडिया गठबंधन में अगर सबसे अधिक किसी को नुकसान होगा तो वो नुकसान होगा tejashwi yadav को, क्योंकि pappu yadav अगर किसी का वोट काटेंगे तो वो होगा यादव का वोट, वो होगा मुसलमान का वोट। और खास करके देखा जा रहा है कि सीमांचल के इलाके में इनका कद बढ़ रहा है और सीमांचल के इलाके में जितने भी लोकसभा क्षेत्र हैं pappu yadav का दबदबा वहां पर बरकरार है। और सीमांचल के इलाके में देखा जाता है कि यादव और मुसलमानों की भूमिका बहुत अहम रहती है जिताने की में, और सीमांचल के इलाके में tejashwi yadav और lalu yadav ही जाते हैं, मतलब उनकी पार्टी जो राजद है वो जाती है। इस बार जेडीयू का भी दबदबा है, लेकिन इस बार कहा जा रहा है कि जेडीयू से वो सीट राजद अपने पास ले लेगी और जब वो लेगी और pappu yadav उनके खिलाफ मैदान में उतरेंगे, ये आप कह सकते हैं कि अगर pappu yadav जीत गए तो, तो अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं जीतते हैं तो वहां पर जीत दूसरे उम्मीदवार की, यानी कि जो दूसरे विपक्ष के पार्टियों के उम्मीदवार होंगे उनकी जीत होगी, क्योंकि pappu yadav यादवों का वोट काटेंगे, मुसलमानों का वोट काटेंगे, और यादव और मुसलमान तो इंडिया गठबंधन के ही होंगे, एनडीए के तो होंगे नहीं, क्योंकि एनडीए में भाजपा है और भाजपा के तरफ तो मुसलमान नहीं जाएंगे, या तो थोड़े बहुत चले भी जाते हैं तो मुसलमान तो बिल्कुल ही नहीं जाते। और अब ये देखा जा रहा है कि pappu yadav की छवि बेहतर हो रही है, उनका कद आए दिन बढ़ रहा है और जिस तरीके से सभाओं में भीड़ उमड़ रही है, pappu yadav ये दिखा रहे हैं, एक तरीके का ये शक्ति प्रदर्शन भी है और ये शक्ति प्रदर्शन इंडिया गठबंधन में शामिल तमाम दलों के लिए है, कांग्रेस के लिए है, जेडीयू के लिए है और राजद के लिए तो है ही, क्योंकि राजद लगातार ये प्रयास कर रहा है कि इंडिया गठबंधन में pappu yadav को शामिल न किया जाए। वो बात आपको याद होगी जब pappu yadav ने ये कहा था कि अब हम क्या करें इंडिया गठबंधन में शामिल होने के लिए, tejashwi yadav का पैर पकड़ ले। समझिए ये बात कहाँ तक की है। जो नेता lalu yadav के साथ राजनीति करता हो, वो नेता ये कह रहा हो कि lalu yadav के बेटे का पैर तक पकड़ने को तैयार हो, तब समझिए कि pappu yadav अपने आप को कहाँ रखते हैं। वो लगातार इंडिया गठबंधन में शामिल होने के लिए ये बात कह रहे हैं कि हमको शामिल करिए, और जब शामिल नहीं किया गया तो वो अकेले ही मैदान में उतर चुके हैं और कह रहे हैं कि देखिए इस बार हम जीत कर दिखाएंगे। विधानसभा में ये देखा गया था कि करारी हार हुई थी, लेकिन लोकसभा में pappu yadav अपनी बदौलत छवि को बेहतर कर चुके हैं और जिस तरीके से देखा जा रहा है कि पाँच से छः लोकसभाओं का वो भ्रमण कर रहे हैं, madhepura हो गया, purnia हो गया, Katihar हो गया या फिर saharsa हो गया, इन तमाम जगहों पर वो जैसे जा रहे हैं, लगातार कार्यकर्ता सम्मेलन कर रहे हैं और उस कार्यकर्ता सम्मेलन में जो भीड़ उमड़ रही है वो भीड़ lalu yadav और tejashwi yadav के लिए मुसीबत बनते जा रही है। अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.